हेलो दोस्तो वेलकम तो माई चैनल बहुत दिन अबाद मिल रहा हूं आप लोग से तो आज मैं आप लोग के लिए नया प्रोडक्त लीके आया हूं नया नहीं कहूंगा बट बहुत यूस्फुल होगा हर घर के लिए दोस्तो हम अपने घर में बैटरीज तो जरूर यूस करते होंगे डबल ए या ट्रिपल ए साइस की हमारे टीवी रिमोट्स फिर वाल क्लॉक इन सब में बैटरीज तो यूस होती होंगी और इनके उपर हमें बहुत सारा खर्चावी करना पड़ता है आज जो मैं चीज लेके आया हूं आप लोगों के लिए ये एक स्मार्ट चार्जर है जिससे आप इनी डबल ए या ट्रिपल ए बैटरीज को असानी से चार्ज कर पाएंगे हाँ पर वो होने चाहिए रिचार्जबल बैटरीज तो चलिए ब्लोग को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो ये रहा मरा बॉक्स पैनसोनिक बीक्यू सीसी सिक्स वान एक स्मार्ट बैटरी चार्जर जिसमें दो एलेडी इंडिकीटर भी है चलिए इसको पहले अन्बॉक्स करते हैं ये रहा चार्जर इसके साथ मिलता है एक यूजर मैन्वल जिसमें चार्जर के बारे में आपको सब डीटेल्स पोड डीटेल्स सब मिलेंगे और मिलता है एक माइक्रो यूजबी चार्जिंग केबल जो ज्यादा लंबा तो नहीं है बर चल जाएगा तो आते हैं हमारे चार्जर पर इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं पैनासोनेक बीक्यू सीच्वान यहाँ पर दो एलेडी इंडिकेटर्स दिख रहे हैं यह रहे हमारे चार्जिंग पोर्ट्स उपर है प्लस नेचे माइनस जो अप लगाते टाइम पर थोड़ा देख की लिजिएगा आप देख सकते हैं नीचे के दरफ दो पोर्ट्स देख रहे हैं आपको यह जो है अंदर का यह जब आप ट्रिपल बैटरी लगाएंगे उसके लिए बाहर के हैं डबल बैटरी के लिए यह इंपूट ले बैटरीज है इनको हम कनेक करते हैं यह डूरसल की बैटरीज है इसको पहले में नीचे लगाता हूँ आप यह रहे हमारे चारों बैटरीज लग चुके हैं आपको एक चीज बता दूँ इस चार्जर में चार्जिंग होते हैं पैर पर मतलब दो-दो के हुटे हैं इसलिए यह हीं यहाँ पर एक LED यहाँ पर LED भी आ गया है आप जब भी बैटरीज को लगाएंगे डबले लगाए या ट्रिपले लगाए हर वक्त पैर में ही लगाए यहाँ पर एक डबले लगाए तो यहाँ पर डबले ही लगाए ट्रिपले मत लगाएगा कि सेम हम अगर ट्रिपल लगाया तो यहां पर डबल रही हम तो इसको कनक करते हैं कि अब इसको आप यह यूसबी है तो आप घर में जो हमारे नॉर्मल फून की चार्जर हैं, उनमें इसको डाल सकते हैं, मेरे पास यहाँ पर एक चार्जर है, मैं इसमें इसको डालता हूँ, तो अभी हमारा सेट अप रेडी है, चलिए हम चलते हैं और देखते हैं यह कैसे चार्ज होता है, तो यह रहा है हमारे बैटरीज और चार्जर, चलिए इनको पहले लगा लेता है, लगा लिए, चलिए अब इसको आउन करते हैं, आप देख सकते हैं, दोनों LED जल रही है, इसका मतलब बैटरीज चार्ज हो रही है, अगर इनमें से कोई बैटरी खराब होता, यह आप समझ लिए हमने दो स्लोट में बैटरी लगाये हैं, दो स्लोट में बैटरी नहीं लगाया है, तो एक LED बंद हो जाता हूँ, चलिए मै यह दो बैटरीज खोल लेते हैं, अब जब हमने आन किया, एक ही LED जल रहा है, क्योंकि एक ही साइड में, एक ही पेर में हमने बैटरीज को कनेक्ट किया है, अगर हम समझ लिजे एक बैटरी भी इस साइड में लगाते हैं, फिर भी यह LED नहीं जलेगा, हमें पेर कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी चार्जिंग शुरू होगा, अगर हमने खराब बैटरी भी लगाया है, तभी यह LED स्टेल नहीं होंगे, वो ब्लिंकिंग शुरू करेंगे, और हाँ, अगर कोई बैटरी पुरा जिरो हो जाता है, तो इसको कंप्लीट चार्ज होने के लिए आपको दस घंटे लगेंगी, डबल अ बैटरी, ट्रिपल अ में थोड़ा कम टाइम लगेगा, जो यहाँ पर बॉक्स में भी मेंशन किया हुआ है, यह चार ट्रिपल अ डबल अ सेल्स, कंप्लीट चार्ज होने में अप्रॉक्सिमेटली दस घंटे हमें लगेंगे, यह बात को दि टेकने के लिए आशा करता हूं आपको अच्छा लगा होगा और जो इंफ्रमेशन में आपको प्रवाइट किया होगा, उससे आपको कुछ ने कुछ हल्प तो हुआ होगा, तो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर जिएगा, शेर कीजिएगा, और को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को और पर टिक कर दीजिए, बहुत ही जल मैं और भी इंट्रिस्टिंग और इंफरमेटिफ वीडियो अपको लोग के लिए लेके आने वाला हूं, तो चैनल के साथ बनी रहिए, आज के लिए बस इतना ही, टाड़!